नमस्कार साथियों आपका अपना चैनल मने मंतर में आप सबका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे 99.09% तक तूट चुका 33 रुपे का शेर हाल फिलाल 30 पैसे में क्या ये 33 रुपे से तूट कर 30 पैसे तक आचुका इंफ्रास्ट्रक्चर कमपनी का शेर कमाल धमाल करेगा साथियों अगर हम बात करें इस इंफ्रास्ट्रक्चर शेर ने बिगत में 33 रुपे 27 पैसे के उचाई से लगातार कई सालों से एक तरफा गिरावट और इस गिरावट के कारण 99.09 परशेंट टक गिर के ये 30 पैसे के CMP में हैं हाल फिलाल 30 पैसे के बेस लेबल से ये अपसाइड के और जाता हुआ दिख रहा है अगर हम इसके एक मैने के चार्ट पैटर्न को देखें बीत एक मैनों में ही इसने 25 पैसे के अपने बेस लेबल से 30 अक्टूबर से 39 आते आते 30 अक्टूबर से 39 आते आते लगबग 20 से 25 परशेंट सौरी साथियो 30 से 35 परशेंट तक बहत्रिन मुनाफ़ा दे चुका है 33 रुपे के उचतम लेबल से 25 पैसे तक आ चुका ये इंफ्राइस्ट्रेक्चर सेक्टर का कभी बहुत बड़ा और दिग्ज़ कमपनी हुआ करता था उसका शेर हाल फिलाल 25 पैसे तक नियोतम लेबल में आके अब यहां से एक बहत्रीन आपसाइट करने को तयार है अगर हम इस इंफ्राइस्ट्रेक्चर कमपनी के सितंबर क्वाटर के रिजल्ट को देखें जून क्वाटर रिजल्ट के मुकाबले जहां नेट सेल में 0.45 करोड का आपसाइट रहा है जबकि जून 2019 में नेट सेल का कोई भी डाटा नहीं था यहने के कोई भी नेट सेल जून क्वाटर में कमपनी ने नहीं किया था आपरेटिंग प्रॉफिट पीवी डी आइटी और इनकम की अगर हम बात करें जून फर्स्ट क्वाटर में जहां कमपनी माइनस दो पॉइंट तेरा करोड था सितंबर 2019 में माइनस का फिकर काफी हद तक बैतर हुआ है माइनस 1.66 करोड यहने के घाटे में 22.07% की सुधार हुई है वहीं अगर हम नेट प्रॉफिट को देखें साथियों नेट प्रॉफिट में 20.63% की गिरावट है वहीं अगर हाद कमपनी के ऊपर करजे और करजे के ऊपर देंदारी वाली अगर इंटरेस्ट की बात करें इंटरेस्ट में जरूर 17.66% की बहुत जबरज़स्त रिकबरी देखने को मिली है वहीं अगर हम साल दर साल परिडाम को देखें रिजल्ट को देखें साल 2018 के सेकंड क्वाटर रिजल्ट से लेकर साल 2019 के सेकंड क्वाटर के दोरान जहां नेट सेल में 95.28% तक की डाउनसाइड है दबाव है वहीं अगर इंकम में भी 10.75% की आपसाइड जरूर दिख रहे है लिकन ये माइनस की ओर है कमपनी पिछले साल सितंबर 2018 सेकंड क्वाटर में माइनस 1.86 क्रोड रुपे का इनकम में माइनस था जो की सितंबर 2019 में भी 1.66 क्रोड माइनस में है बेशक माइनस टू माइनस 10.75% की आपसाइड दिख रहे है लेकिन अभी कमपनी घाटे में है वहीं अगर हम इंट्रेस्ट की बात करें इंट्रेस्ट बहुत तेजी से कम किया है ये काबिले तारीफ है वहीं अगर हम साल दर साल नेट प्रॉफिट को देखें यहां भी 62.95% की गिरावट है जहां कमपनी को सितंबर 2018 के सेकेंड क्वाटर में माइनस 3.05 क्रोड का नेट प्रॉफिट में लोच वहा था और सितंबर 2019 में 4.97 क्रोड का नुक्सान है यहने के पिछले साल भी ये माइनस में थी इस साल भी माइनस में है और माइनस का फिगर काफी बढ़ गया है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जन की अगर हम बात करें यहां लगबग 3.500% की गिरावट के साथ जबर्जस्क दबाव है वहीं अगर हम बीते 4 क्वाटर का पर्दशन देखें बीते 4 क्वाटर में नेट सिल न के बराबर है वहीं इनकम में भी काफी ज़्यादा बेशक शुदार देखने को मिला है लेकिन अभी भी माइनस में हैं नेट प्रॉफिट की बात करें नेट प्रॉफिट लगातार गिरावट के ओर जा रहा है आपरेटिंग प्रॉफिट मार्जन में भी जबरजस्त गिरावट है वेशक हम बात कर रहे थे ग्यामन इंफ्रा प्रोजेक्ट की जो की 37 रुपे के उचतम लेवल से ये 25 पैसे तक नीचे गिर चुका है हाला कि 25 पैसे के बेस लेबल से ये 35 पैसे के CMP तक आ चुका है लेकिन गैमन इंफ्रा प्रोजेक्ट का अगर हम क्वालिटी के बात करें कभी बहुत बड़ी और बहुत बैतरिन कंपनी रही थी की हाल फिलाल क्वालिटी भी क्वालिफाई नहीं करती है वहीं वैल्यवेशन भी क्वालिफाई नहीं करती है ये जुरूर है कि फाइनिशल ट्रेंड positive दिख रहा है लेकिन अगर हम written की बात करें एक दिन में 2.94% का positive written एक सब्ता में 16.67% का positive written एक माहा में 16.67% का positive written तीन माहा में 9.37% का positive written है इसके अलाबा 6 माहा से लेकर 10 साल के दोरान ये 98.9% तक तूड़ चुका है negative written दे चुका है 6 माहा में 22.22% का negative written ये till date जिनोंने जनवरी 2019 के आसपास gammon infra project में निवेश किया है उनको बीते 11 मैनों में 50% से ज्यादा का negative written दे रहा है बीते एक साल से जो बने होए है gammon infra project infrastructure project पे ये भी बीते एक सालों में 58% के आसपास का negative written मिल रहा है वहीं दो साल में 88.60% का negative written तीन सालों में 91.23% का negative written चार सालों में 95.16% का negative रहा है हाल फिलाल 6 मैने से लेकर 10 साल के दोरान जो निवेशक है उनको भारी भर कम नुक्सान हो रहा है लेकिन बीते एक दिन से लेकर 3 मैने के दोरान जिनोंने निवेश किया है उनको यहाँ पे profit मिल रही है positive return मिल रहा है लेकिन साथियों ग्यामन इन्फरा प्रोजेक्ट पे निवेश करने से पहले इस बात का ध्यान रखें जो शियर बीते 10 सालों से चला नहीं है लगातार गिरा है उसमें बले ही एक से दो या तीन मैने के दोरान एक छोटा सा positive trend बना हुआ है लेकिन साथियों इतनी छोटे सी positive trend को देखके हम विगत को नहीं भूल सकते बेशक बेशक 99% तक तूट चुका 33 रुपए का शियर 25 पैसे के आसपास से 35 पैसे तक आ चुका है अगर हम कहें ये कमाल और धमाल करेगा साथियों इसमें हमें बहुत ज्यादा उमीद नहीं है ग्यामन इंफरास्ट्रेक्टर प्रोजेक्ट को हमने बहुत सालों से देखा है एक बहुत बैतरिन एक बहुत ब के लिए हो सकता है हो सकता है ये 25 पैसे का शियर आगे चलके 40 50 या 60 पैसे तक तो भले ही चला जाए छोटे अब अबदी के लिए एक अच्छा खासा मुनाफा कमाने के जरिया ग्यामन इंफरा का शियर बने लेकिन लंबे अबदी के लिए इस शियर में कुछ भी नहीं है ल किसी तरह की कोई निवेश ना करें कमाल धमाल के लालच में जो आपके मेहनत के पैसे हैं वो भी बरबाद नहों जाए हां ये जरूर है शौट टम ट्रेडिंग के लिए हो सकता है हो सकता है कि 25 पैसे का शियर आपको 50 पैसे तक या 60 पैसे तक आप साइट जाता हुआ दिख सकते हैं ले सकते हैं तो 25 पैसे के शियर को आप 60 पैसे तक के टार्गेट के लिए निवेश कर सकते हैं रही बाद लंबे अबदी का निवेश की तो साथियों गैमन इंफ्रा से आपने आपको हाल फिलाल दूर रखें जब मौका आएगा जब माहुल बनेगा जरूर हम गैम जारी के रिकमेंडेशन देंगे हाल फिलाल शॉट टरम के लिए एक चांस जरूर बनता है लेकिन लॉंग टरम इंवेश्मेंट ग्यामन इंफ्रा में नहीं बनता है साथियों ये थी 99 परशेंट तक तूड़ चुका 33 रुपए का शेर हाल फिलाल 25 पैसे से कुछ आगे यूटूप में शेर कर देना और जिन भाई साथियों ने अभी तक मेरा यूटूप चैनल मनी मंत्र को सब्सक्राइब नहीं की हो जरूर करें बविशे में शेर मार्कट से स्टॉक से जुड़ा हुआ डाटा डिटेल इन्फरमेशन आपके पास आते रहेंगे इन सबी बात के साथ साथियों मैं इस क्लिप में आप लोगों से विदा लेता हूं अगले क्लिप में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जये हिन जये बारत